Yes, so hello everyone, Hitesh here, and today we're gonna talk about the movie called Alien, जो कि आई थी ईयर 1979 में, यानी कि इसको रिलीज हुए करीब 43 साल बीत चुके हैं। हालांकि सुनने में तो ये मूवी काफी ज्यादा पुरानी लग रही है, लेकिन जिस कदर डायरेक्टर ने इस मूवी को एग्जीक्यूट किया है उसे देखने भर से ऐसा बिल्कुल भी नहीं लगता कि आज की मूवीज की टक्कर की नहीं है। बड़े स्पेसशिप, अच्छी फाइट्स, बेहतरीन स्क्रिप्ट और बाकी सभी एक्टर्स की शानदार एक्टिंग ने मेरा दिल जीत लिया। वेल, इसे शुरू करने से पहले दो इंपॉर्टेंट बातें जो मैं आप लोगों से करना चाहता हूं। इस पूरी एलियन Predator और साथ ही इंजीनियर की सीरीज को जो मैंने शुरू किया था आज से करीब पांच महीने पहले, उसमें एक मूवी और ऐड हो चुकी है जिसका नाम है प्री। ये वो मूवी है जो कि प्रीडेटर्स की हिस्ट्री को बयां करती है कि आखिर वो इस धरती पर कैसे आए। तो अगर लॉजिकली देखा जाए तो वो इस सीरीज की नंबर वन मूवी होनी चाहिए, मगर अब क्योंकि मैंने नंबर वन पर Predator की ओल्ड मूवीज को एक्सप्लेन कर दिया था तो अब इस प्री मूवी को मैं अपनी ऑडेक्स लिस्ट में शामिल कर दूंगा। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि कल जो मैंने मूवी एक्सप्लेन करी थी एलियन कॉवेनेंट, उस मूवी और साथ ही अभी जो एक्सप्लेन कर रहा हूँ एलियन, इन दोनों की कनेक्टिविटी में एक मूवी का होना भी जरूरी था जिसका नाम है एलियन अवेकनिंग। कई सारी वेबसाइट्स पर ये लीक हो चुका था कि ये मूवी सन 2022 के एंडिंग में आने वाली है, लेकिन लग रहा है कि अब शायद इस मूवी की रिलीजिंग एक साल बाद यानी कि 2023 में होगी। उस मूवी में हमें बताया जाएगा कि आखिर डेविड ने फेस हगर्स के एम्ब्रियोट के साथ ओरेगाई सिक्स ग्रह पर क्या किया, क्योंकि उस मूवी के आ जाने के बाद में ये वाली मूवी उससे कई ज्यादा कनेक्टेड हो जाएगी। मगर कोई बात नहीं, डाउट्स को क्लियर करने का काम हमारा है। So now without wasting any time चलिए आते हैं इस कहानी की मेन स्टोरी लाइन की तरफ। कहानी की शुरुआत लास्ट मूवी यानी कि एलियन कॉवेनेंट के ठीक 18 साल बाद से होती है, यानी कि इस वक्त साल है सन 2122। देखा जाए तो हमारे प्रेजेंट टाइम से भी करीब 100 साल आगे का समय। यहाँ अंतरिक्ष में हम नॉस्ट्रॉप नाम का एक स्पेसशिप देख पाते हैं जो कि वेलेंट कॉर्पोरेशन के थ्रू ही बनाया गया था। इसी के साथ एक छोटी सी चीज और एक्सप्लेन करता चलूं, बड़ी बड़ी मूवी फ्रेंचाइजियों की एक चीज कॉमन होती है कि जो छोटी छोटी डिटेल्स उन्होंने अपनी पुरानी मूवीज में दी थी उन्हीं को वो अपने अगली आने वाली मूवीज में भी कंटिन्यू करते हैं। और मैं किन डिटेल्स के बारे में बात कर रहा हूँ वो मैं आपको आगे इस वीडियो में बताता चलूंगा, नहीं तो वॉइस ओवर अलग जाएगा और ऊपर मूवी के वीडियो क्लिप्स अलग जाएंगे। इस शिप में कई सारे लोग मौजूद थे जिनके नाम थे Ripley, Dallas, Kane, Lambert, Brett, Ash, Parker और इनकी एक क्यूट सी बिल्ली। पुरानी मूवीज की डिटेल्स की तरह क्रू मेंबर्स को भी यही काम मिला था कि दूसरे ग्रह में जाकर चेकआउट करना कि क्या वहां पर जीवन पनपने की कोई उम्मीद है या नहीं। मगर रास्ते में उनके स्पेसशिप में कुछ टेक्निकल फॉल्ट आ जाता है जिसकी वजह से उन क्रू मेंबर्स के स्लीपिंग चेम्बर्स खुल गए थे। वेल, उठने के बाद ये सभी आपस में बातचीत करते हैं, उस कमी को खोजने की कोशिश करते हैं कि आखिर शिप में क्या हुआ, जिसके बाद सभी में ब्रेकफास्ट होता है। हालांकि मैंने तो पहली बार देखा कि स्पेसशिप में लोग स्मोकिंग भी कर सकते हैं। I hope कि आप में से कोई स्मोकिंग नहीं करता होगा, और जो करता होगा माता रानी उसे पाप देगी। <laughs> Welcoming back to the main story. Last वाली मूवी यानी कि एलियन कॉवेनेंट में जो कॉवेनेंट शिप था, उसमें एक एंड्रॉइड रोबोट को भेजा गया था जो कि हर चीज के एनालिटिक्स को चेक कर रहा था, मगर इस बार वाले नॉस्ट्रॉप स्पेसशिप के अंदर इतने अच्छे एनालिटिक्स थे कि वो बिल्कुल ऑटो ड्राइव मोड पर था, यानी कि खुद ब खुद चलने में सक्षम। वेल, यहाँ पर स्पेसशिप को पास ही के ग्रह से कुछ सिग्नल्स आने लगते हैं और इसी वजह से शिप ने अपना रुख उसकी जगह मोड़ लिया था। हालांकि इन्हें आना तो पृथ्वी पर था, मगर अब इनकी डायरेक्शन चेंज हो चुकी थी और ये सभी उसी ग्रह पर पहुंचते हैं जहां पर लास्ट वाली मूवी एलियन कॉवेनेंट वाले सारे क्रू मेंबर्स पहुंचे थे। शिप के अंदर मौजूद सारे क्रू मेंबर्स परेशान हो जाते हैं और सोच में पड़ जाते हैं कि आखिर अब करे तो क्या करे, क्योंकि इन्हें तो पृथ्वी पर लौटना था, जबकि ये तो स्पेस के आधे रास्ते किसी और ही ग्रह पर पहुंच चुके थे। हालांकि रिप्ले कई बार कोशिश करती है अपने टीममेट्स को समझाने की कि हमें कहीं और नहीं जाना चाहिए, अगर डायरेक्शन चेंज हो भी गया है तो कोई बात नहीं, हम उसे मैनुअली अगेन चेंज कर सकते हैं, हमें पृथ्वी पर ही वापस निकलना चाहिए। मगर उनका कैप्टन ऐश जो कि कहता है कि अगर हमें कहीं से सिग्नल मिले हैं तो उसकी जांच पड़ताल करनी होगी, क्योंकि हमें इसी बात की तो सैलरी मिलती है और अगर हमने ऐसा नहीं किया तो इस मिशन से लौटने के बाद हमें हमारे पैसे नहीं मिलेंगे। और एक अच्छे खासे लंबे चौड़े डिस्कशन के बाद में सभी डिसाइड करते हैं कि ये लोग अब उस ग्रह पर जाएंगे और तहकीकात करेंगे कि आखिर ये सिग्नल उन लोगों को कौन भेज रहा था। अब इनके बड़े से नॉस्ट्रॉप शिप से एक छोटा सा फ्लाइंग ऑब्जेक्ट उस ग्रह की धरती पर उतरता है, जिसके बाद केन, डैलस और मिस लैम्बर्ट उतरकर वहां की जांच पड़ताल करने लगते हैं। वो वहां के कुछ सैंपल्स लेना चाहते थे, ये देखना चाहते थे कि क्या ये ग्रह सचमुच यहाँ रहने के लायक है या नहीं। अब जहाँ एक तरफ नोस्ट्रॉप शिप के अंदर बैठी रिप्ले उन सिग्नल्स को ट्रेस करने की कोशिश करती है कि वो कहाँ से आए थे, वहीं दूसरी ओर इस ग्रह पर पहुंची इन तीन जनों की टीम को वही स्पेसशिप दिखाई पड़ता है जिसके अंदर प्रोमीथियस वाली मूवी से डॉक्टर ईशो और डेविड बैठकर यहाँ पर आए थे। ये सभी शिप के अंदर जाते हैं और ये देखने की कोशिश करते हैं कि कहीं कोई यहाँ जिंदा तो नहीं है। जहाँ के कंट्रोल रूम में इन्हें एक इंजीनियर बड़ी सी सीट पर बैठा दिखता है और ये सीन हमने प्रोमीथियस मूवी में भी देखा है। वेल, एक बार तारीफ तो जरूर करनी पड़ेगी डायरेक्टर की कि उसने करीब 40 साल पुरानी मूवी के एज it is scene और सीजीआई को बहुत ही बखूबी कॉपी किया और एक न्यू मूवी के साथ पुरानी मूवी की कनेक्टिविटी बिठा दी। जब रिप्ले उन सिग्नल्स को डिकोड करती है तो उसे पता चलता है कि ये कोई सिग्नल्स नहीं बल्कि एक वार्निंग थी कि इस ग्रह पर नहीं आना है, क्योंकि एलियन कॉवेनेंट मूवी से जब डैनियल इस ग्रह से निकली थी तो उसने अपने कुछ गैजेट्स इस ग्रह पर छोड़ दिए थे ताकि अगर स्पेसशिप कोई भी इस ग्रह के पास से निकले तो कोई भी यहाँ नहीं आए, क्योंकि इस ग्रह पर तो ऑलरेडी डेविड ने काफी सारे फेस हगर्स के अंडे और न्यू ब्रीड के जीनोमॉर्फ छोड़ रखे थे। मगर शिप में बैठा ऐश रिप्ले को अपना काम करने के लिए कहता है और बोलता है कि हमें research के लिए जितना कुछ मिले वो हमारे आगे फ्यूचर में काम ही आएगा। धीरे धीरे ये तीनों क्रू मेंबर्स उस जगह पर पहुंच जाते हैं जहां पर डेविड ने उन फेस हगर्स के बड़े बड़े एग्स रखे थे। अब इन एग्स की खास बात ये थी कि अगर ये किसी भी ह्यूमन के कांटेक्ट में आते हैं तो ऑटोमेटिकली खुलना चालू कर देते हैं और तभी उनमें से एक फेस हगर निकलकर केन के सूट पर चिपक जाता है। सभी उसे बचाने की कोशिश करते हैं मगर वो केन का कांच तोड़कर उसके फेस पर चिपक चुका था। बड़ी मुश्किलों का सामना करते हुए डैलस और लैम्बर्ट केन को वापस शिप पर लेकर आते हैं और रिप्ले को शिप का दरवाजा ओपन करने के लिए कहते हैं, मगर रिप्ले उनसे पूछती है कि आखिर इसे क्या हुआ, क्या ये इन्फेक्टेड है? तो लैम्बार्ड बताती है कि हाँ, लगता है कि कोई जीव केन को बुरी तरीके से पकड़ कर बैठा है। तो रिप्ले साफ मना कर देती है और ये कहती है कि ये गाइडलाइंस के खिलाफ है, इस ग्रह का कोई भी जीव हम शिप पर नहीं ले सकते क्योंकि अगर वो हमारे साथ पृथ्वी पर चला गया तो बहुत ही बड़ी मुसीबत हो सकती है। मगर इस वक्त सभी क्रू मेंबर्स को अपने टीममेट की जान बचाना ही सर्वोपरि लगता है, जिसमें ऐश भी रिप्ले को यही करने के लिए कहता है कि दरवाजा खोलो, उसे अंदर आने दो। लेकिन रिप्ले को कुछ गाइडलाइंस फॉलो करनी थी, इसलिए वो उन्हें एक सीक्रेट चैम्बर में रख देती है और 24 घंटे के लिए उसे क्वारंटीन कर देती है। हम लोग भी करीब दो सालों तक क्वारंटीन रहे तो ये वर्ड तो सभी को याद हो गया होगा अभी। और जब 24 घंटे बीत जाते हैं तो हमें वहां की एक लैब का सीन दिखाया जाता है, जिसके अंदर कैप्टन ऐश केन का सूट काट कर उसके मुंह से फेस अगर को हटाने की कोशिश करता है, मगर वो तो उसके फेस से इस कदर चिपका था कि मानो हटने का नाम भी ना ले। लोगों को लगता है कि केन मर चुका होगा क्योंकि उसके अंदर कोई भी हलचल नहीं हो रही थी, लेकिन थोड़ी देर बाद में हम देखते हैं कि वो फेस अगर ऑटोमेटिकली केन के शरीर से डिटैच हो जाता है। हर कोई उसके पास आता है, लेकिन वो फेस अगर रिप्ले के कंधे पर गिर जाता है, वो डर कर पीछे हट जाती है। वो सभी को माइक में इंडिकेशन देती है कि हमें इस जीव को यहीं पर छोड़ देना चाहिए और अर्थ के लिए निकलना चाहिए, जबकि ऐश का कहना था कि अगर हमें यहाँ पर कोई ऑब्जेक्ट मिला है तो उस पर research करनी जरूरी है क्योंकि यही हमारा काम है। कुछ घंटों बाद जब केन को होश आता है तो सभी उससे पूछने लगते हैं कि आखिर तुम्हें हुआ क्या था, उस जानवर ने तुम्हें इन्फेक्ट किया, क्या तुम अब ठीक हो या अभी भी तुम्हारे शरीर के अंदर तुम्हें कुछ कमजोरी महसूस हो रही है? तो केन कहता है कि नहीं, ऐसा कुछ नहीं हुआ, मैं ठीक हूँ। और ये सभी बैठकर अपना लंच करने लगते हैं, मगर तभी केन की हालत बिगड़ने लगती है। ऐसा लगता है मानो उसे मिर्गी के दौरे पड़ रहे हो। सभी लोग उसे स्टेबल करने की कोशिश करते हैं और तभी हम देख पाते हैं कि उसका सीना फाड़ कर एक हाइब्रिड जीनोमॉर्फ बाहर निकल आता है। सभी क्रू मेंबर सोचते हैं कि हमें इसे जल्द से जल्द खत्म करना होगा क्योंकि अगर इसे खत्म नहीं किया गया तो ये हमारे शिप के साथ पृथ्वी पर पहुंच जाएगा और वहां पर भी लोगों का यही हाल होगा, इसलिए हर कोई अपने हाथ में बंदूक ले लेता है। वहीं हम उस हाइब्रिड जीनोमॉर्फ को देख पाते हैं जिसने अब शिप की टेक्नोलॉजी को अपने अंदर एब्जॉर्व कर लिया था और साइज में बहुत ही ज्यादा बड़ा हो गया था। क्रू मेंबर्स ये सोचने लगते हैं कि अगर उसका साइज छोटा है तो वह जरूर एयर डक्ट के जरिए पूरे शिप के अंदर ट्रेवल कर सकता है, तो क्यों ना उसी में जाकर उसे खत्म कर दिया जाए। जिसके बाद डैलस ये जिम्मेदारी निभाता है और एयर डक्ट का दरवाजा खोलकर अंदर जाकर उसे खत्म करने के लिए निकलता है। वहीं दूसरे टीम मेंबर्स उस पर नजर रखे थे, तभी उन्हें अपने कंप्यूटर में दिखता है कि डैलस की ओर कोई चीज तेजी से भागते हुए आ रही है, मगर वहां काफी अंधेरा था। डैलस कहता है कि मुझे तो यहाँ कुछ नहीं दिख रहा, और तभी ऊपर से वो हाइब्रिड जिनोमॉर्फ आकर डैलस के टुकड़े टुकड़े कर देता है। धीरे धीरे करके वो जिनोमॉर्फ बाकी सभी को भी अपना शिकार बनाता जाता है। रिप्ले काफी ज्यादा डर जाती है, तभी उसे अपनी ट्रेनिंग में सिखाई गई बातें याद आती है कि कंसोल रूम में एक मदर कंप्यूटर है जिसे शिप में होने वाली सारी चीजों की खबर रहती है। तो वो जाकर कंसोल रूम में अपने सवालों के जवाब पाने पहुंचती है कि आखिर हम इस एलियन से कैसे बच सकते हैं, क्या कोई सीक्रेट चैम्बर है और या फिर कोई ऐसा तरीका है जिससे हम उस एलियन को ही खत्म कर पाए। लेकिन मदर कंप्यूटर के पास इसका कोई भी आंसर नहीं होता, ना ही वो कुछ क्लेरिफाई कर पाती है। रिप्ले कहती है कि मैं क्रू मेंबर्स की हेड हूँ, तुम्हें मुझे हर सवाल का जवाब देना होगा, लेकिन मदर कंप्यूटर बताती है कि उसे स्पेशल ऑर्डर 937 मिला है, जिसकी वजह से वो इसका जवाब नहीं दे सकती। तो रिप्ले कहती है कि आखिर तुम्हें स्पेशल ऑर्डर किसने दिए, जहां पर वो बताती है कि उसे ये ऑर्डर ऐश ने दिए। ये सुनकर तो रिप्ले को गुस्सा आ जाता है और वो सीधा ऐश के ऊपर चढ़ जाती है। वो उसे इतना जोर से मारती है कि उसकी गर्दन टूट जाती है। और यहाँ पर इस पूरी मूवी का सबसे बड़ा खुलासा होता है। हम व्यूअर्स को ये पता चलता है कि वो क्रू मेंबर कोई इंसान नहीं बल्कि एक एंड्रॉइड रोबोट था। वैसा ही रोबोट जो कि हमने प्रोमीथियस मूवी में डेविड को देखा, वैसा ही रोबोट जो कि हमने एलियन कॉवेनेंट में वॉल्टर को देखा, और सेम टू सेम एक वैसी ही क्रिएशन यानी कि इस एलियन मूवी में ऐश को देखा। और जैसा कि इस मूवी की एक्सप्लेनेशन की स्टार्टिंग में ही मैंने आप लोगों को बताया था कि हर बड़ी फ्रेंचाइजी अपनी छोटी छोटी डिटेल्स को आगे आने वाली मूवीज में भी कंटिन्यू करती है। अगर एग्जाम्पल के लिए आपको बताऊं तो ट्रांसफॉर्मर्स मूवी में कोई एक ऐसा ऑब्जेक्ट होता था हर मूवी में जो कि हर बार धरती को खत्म करके डिसेप्टिकॉन्स की एक नई प्रजाति बसाना चाहते थे। वहीं अगर बात करी जाए टर्मिनेटर फ्रेंचाइजी की तो हर बार फ्यूचर से एक टर्मिनेटर धरती पर उतरता था। अगर बात करी जाए Predator मूवीज की तो उसमें इंसानों को छीलकर पेड़ पर या फिर किसी ऊंची जगह पर लटकाना ऑलवेज सेम था। तो इस Predator और एलियन फ्रेंचाइजी में हर स्पेसशिप में एक एंड्रॉइड रोबोट का होना भी एक सेम इंसिडेंस है। लेकिन अब क्योंकि 937th special order इस एंड्रॉइड रोबोट ने ही दिया था मदर कंप्यूटर को, ताकि वो इस एलियन से बचने का कोई रास्ता नहीं बता पाए, जिसकी वजह से सारे क्रू मेंबर्स को ऐश को फिर से ठीक करना पड़ता है। मगर चालाक ऐश ठीक हो जाने के बावजूद भी उन्हें कोई रास्ता नहीं बताता, क्योंकि वेलेंट कॉर्पोरेशन ने उसे ऑर्डर्स दिए थे कि तुम्हें कोई भी अनआइडेंटिफाइड ऑब्जेक्ट मिलता है तो उसे धरती पर लेकर आओ, हम उस पर research करेंगे ताकि ये पता लगा पाए कि आखिर इस ग्रह के अलावा और कितने ग्रह है जहां पर जीवन संभव है। अब जहां एक तरफ बाकी के लोग ज़ेनोमॉर्फ को खत्म करने के लिए हाथ में बंदूक लेकर घूम रहे थे पूरे शिप में, वहीं वो ज़ेनोमॉर्फ एक एक को चुन चुन कर डैश की मौत मार रहा था। अब डैश समझ जाओ यार। इस वक्त रिप्ले के हाथ एक फायर गन थी जिसकी मदद से वो उस एलियन से बचती आ रही थी। अंधेरे शिप में भागते भागते वो एक छोटे से फ्लाइंग ऑब्जेक्ट में जाकर बैठ जाती है और अपने आप को उस नॉस्ट्रॉप स्पेसशिप से डिटैच कर लेती है। तभी हम व्यूअर्स देख पाते हैं कि उस स्पेसशिप में एक बहुत ही बड़ा धमाका होता है। रिप्ले को लगने लगता है कि वो एलियन उस धमाके में फटकर मर गया होगा, मगर ऐसा सोचना उसकी सबसे बड़ी गलती थी, क्योंकि उस बड़े स्पेसशिप के फटने से पहले वो ज़ेनोमॉर्फ रिप्ले के फ्लाइंग ऑब्जेक्ट में आ चुका था। अब यहाँ पर इन दोनों के ही बीच में हमें काफी अच्छा चेस सीक्वेंस प्लस फाइट दिखाई जाती है। करीब आधे घंटे चलने वाली इस फाइट को मैं ज्यादा तो एक्सप्लेन करूंगा नहीं, क्योंकि ये सिर्फ देखने में ही अच्छी है। So coming to the direct conclusion, यहाँ रिप्ले उस फ्लाइंग ऑब्जेक्ट के डेक को खोल देती है जिसकी वजह से वो एलियन वहां से बाहर निकल जाता है, जिसके बाद वो सारे फ्यूल को ओपन करके उस स्पेस जेट को फुल स्पीड में चालू कर देती है, जिससे कि वो जेट भारी मात्रा में गर्मी पैदा कर सके। और जैसा कि मैंने आपको पुरानी मूवीज में भी बताया था कि एलियंस गर्मी सहन नहीं कर पाते और इसी के चलते उसका विनाश हो जाता है और इसी के साथ एक बड़ा खतरा भी टल जाता है। कहानी के एंडिंग में हम देख पाते हैं कि रिप्ले अपनी वेलेंट कॉर्पोरेशन टीम में कांटेक्ट करके बताती है कि हमारे टीम मेंबर्स में से अब कोई नहीं बचा है, एक एलियन अटैक में सब मारे गए और यहाँ तक कि नोस्ट्रॉप शिप भी पूरी तरीके से बर्बाद हो चुका है, उसमें सिर्फ मैं ही जिंदा बची हूँ। आने वाले करीब छह हफ्तों में वो धरती पर होगी और उसके पास कुछ खाने पीने का सामान नहीं था, इसी वजह से वो हाइपर स्लीप में चली जाती है। और इसी के साथ ये मूवी यहीं पर एंड होती है। सो गाइज, आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज मुझे लाइक और comment करके जरूर बताइएगा और अगर पहली बार इस चैनल पर आए हैं तो इसे जरूर सब्सक्राइब भी कीजिएगा, क्योंकि इसका नेक्स्ट पार्ट मैं जल्द ही अपने चैनल पर लाने वाला हूं। सो तब तक के लिए keep watching and stay safe. मिलते हैं अगले वीडियो में।